हेलो एवरीवन, स्टडी एज में आपका स्वागत है। स्टार्ट करते हैं सेट नंबर टेन और इससे पहले मैंने एक से लेके नौ तक के सेट जो है अपलोड किए हैं, उसको भी आप जाके देख सकते हैं। इसमें हम करेंगे एक सौ इक्यासी से लेकर दो सौ तक के क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यासी। इसमें पूछा गया है कि ये हैं राज्य, ठीक है, ये हम ये हैं भारत के राज्य, इनमें से कौन से राज्य की सीमा भूटान की सीमा से नहीं मिलती है। मैप में देखेंगे हम इसमें कौन कौन से राज्य भूटान की सीमा को छूते हैं। तो ये है भारत का नक्शा और इसमें है, ये है यहाँ पर भूटान। इसको यदि मैं या, यहाँ पर मिला देता हूँ तो ये बन जाता है भूटान। तो भूटान की सीमा को छू रहा है अरुणाचल प्रदेश, असम और ये है वेस्ट बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल की सीमा भी लग रही है और ये सिक्किम, ठीक है, ये छोटा सा सिक्किम है, ये है असम, ये है पश्चिम बंगाल और ये है अरुणाचल प्रदेश। तो चार राज्यों की सीमा सिक्किम को छूती है। हम देखेंगे ऑप्शन में कौन कौन से राज्य थे। तो सिक्किम था, राइट। मेघालय, मेघालय की सीमा नहीं छू रही है, ये देख सकते हैं आप, मेघालय नीचे है तो मेघालय हमारा आंसर बन जाएगा, इसकी सीमा नहीं छूती है। अरुणाचल प्रदेश भी था और वेस्ट बंगाल, इसके अलावा था असम। इसके अलावा हम देखेंगे ये नेपाल है पूरा। यहाँ यदि मैं या इस बिंदु से इस सीमा को जो है यहाँ से यहाँ तक मिला देता हूँ तो ये बन जाता है नेपाल, और नेपाल की सीमा को छूते हैं ये उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और ये कुछ हिस्सा जो है पश्चिम बंगाल का और सिक्किम का। तो भारत के पांच ऐसे राज्य हैं जो नेपाल की सीमा को छूते हैं। तो इस मैप से आप आसानी से याद कर सकते हैं। और भूटान की कौन कौन सी, भूटान को छूते हैं चार, चार राज्य की सीमा। अगला प्रश्न है एंडीज पर्वत श्रृंखला, एंडीज माउंटेन रेंज, इनमें से कौन से महाद्वीप में है, ठीक है, कौन से कॉन्टिनेंट में है? नो, ये है साउथ अमेरिका में। और एंडीज विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है, इसकी लंबाई है लगभग बहत्तर सौ किलोमीटर। और एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची श्रृंखला कौन सी है? तो वो है एकांकगुआ, ठीक है, एकांकगुआ, इसकी ऊंचाई है 6960 मीटर। और ये सारे हैं अलग अलग महाद्वीपों की सबसे ऊंची श्रृंखलाएं, ठीक है, सबसे ऊंची चोटियां, highest point on the each continent. तो एशिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, और जो कि नेपाल में स्थित है, इसकी ऊंचाई है 8848 मीटर। फिर अफ्रीका की बात करें तो अफ्रीका में है माउंट किलिमंजारो, ये है तंजानिया देश में। और नॉर्थ अमेरिका में है माउंट मैकिनले, ये है अलास्का में, अलास्का जो कि यूएसए का भाग है। और साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका की है माउंट एकांकगुआ, जो कि अर्जेंटीना देश में पड़ती है। अंटार्कटिका में है विंसन मैसिफ, और यूरोप में है एल्ब्रुस, जो कि रशिया और कुछ हिस्सा जो है जॉर्जिया में आता है इसका। और ऑस्ट्रेलिया में है कॉसियस्को, और ये है ऑस्ट्रेलिया देश में।
आइए इसको मैप में देखते हैं। तो ये है वर्ल्ड मैप, इसमें देखेंगे कौन-कौन से महाद्वीप में सबसे ऊंची श्रृंखलाएं कहाँ पर हैं। तो ये है एशिया महाद्वीप। एशिया महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है हिमालय में माउंट एवरेस्ट। ये है नेपाल में, इसको जूम इन करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये है नेपाल में, ये है नेपाल कंट्री और यहाँ पर है माउंट एवरेस्ट, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी। फिर बात करते हैं यूरोप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो ये है एल्ब्रुस। एल्ब्रुस है यूरोप की सबसे ऊंची चोटी। इसकी स्थिति आप देख सकते हैं मैप में, जॉर्जिया में है, जॉर्जिया देश, और ये थोड़ा सा हिस्सा इसका रशिया का है। तो ये है जॉर्जिया और रशिया में स्थित है एल्ब्रुस। इसके बाद बात करेंगे अफ्रीका महाद्वीप की। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है तंजानिया देश में, ये है किलिमंजारो, यहाँ पर तंजानिया देश है ये, और ये है विक्टोरिया झील, तो यहाँ पर है, तो यहाँ पर तंजानिया देश में स्थित है किलिमंजारो, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी। इसके बाद चलते हैं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की तरफ। तो ये है ऑस्ट्रेलिया देश, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में है ऑस्ट्रेलिया देश ये यहाँ पर, और ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी क्वासियस्को यहाँ पर स्थित है, आप इसकी लोकेशन देख सकते हैं। इसके बाद चलते हैं नॉर्थ अमेरिका की तरफ। तो नॉर्थ अमेरिका में है तीन देश, कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स और मैक्सिको। तो यूनाइटेड स्टेट्स का भाग है अलास्का, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर स्थित है यहाँ की सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है माउंट मैकिनले। फिर जाएंगे नॉर्थ अमेरिका के बाद दक्षिण अमेरिका की तरफ, तो इसमें यहाँ पर है एंडीज़ पर्वत श्रृंखला, ये दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट एकांगुआ। और फिर चलते हैं तो यहाँ पर है अंटार्कटिका महाद्वीप, यहाँ जो कि सब जो कि बर्फ़ से ढका रहता है, यहाँ पर ये स्थित है। यहाँ पर अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी है विंसन मैसिफ, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इनमें से कौन से देश से इक्वेटर या भूमध्य रेखा होकर गुजरती नहीं है, ठीक है, तो इनमें से केन्या से होकर गुजरती है, इंडोनेशिया से भी गुजरती है और, और ब्राज़ील से भी होकर गुजरती है। तो मैक्सिको से नहीं गुजरती है भूमध्य रेखा या विषुवतीय रेखा। तो मैक्सिको से सिर्फ कर्क रेखा गुजरती है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि कर्क रेखा गुजरती है मैक्सिको से, इसके अलावा भारत से गुजरती है कर्क रेखा। आइए विश्व के मानचित्र में देखते हैं कौन-कौन से देशों से भूमध्य रेखा निकलती है। तो ये है दक्षिण अमेरिका, तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से निकलती है भूमध्य रेखा, इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील, ठीक है। इसके बाद अफ्रीका महाद्वीप के आप ये देख सकते हैं केन्या था ऑप्शन में, तो जूम करूँगा, ये है केन्या, केन्या से भी गुजरती है। आगे बढ़ेंगे तो ये हमारा ये मलेशिया, इंडोनेशिया यहाँ से गुजरती है। तो ये सारे देश हैं जहाँ से भूमध्य रेखा गुजरती है। बात करें कर्क रेखा की, तो कर्क रेखा है ऊपर जो भारत से गुजरती है।
और एक ऑप्शन आया था मैक्सिको। मैक्सिको की स्थिति है ये, ये देख सकते हैं उत्तरी अमेरिका के सबसे दक्षिण में है मैक्सिको, और यहाँ से कर्क रेखा निकलती हुई फिर अफ्रीका महाद्वीप से होते हुए भारत से गुजरती है। इनमें से कौन सा शहर सिटी ऑफ कैनाल्स या नहरों का शहर कहलाता है? तो वेनिस को बोलते हैं हम नहरों का शहर। वेनिस कहाँ पे है? ये इटली का एक शहर है, तो हमारा आंसर है वेनिस। इसके अलावा आपको याद रखने हैं कुछ जिनका नाम जो है बार बार आता है, जैसे पोप का शहर या हॉली सिटी किसको बोलते हैं? रोम को। रोम मतलब पोप का शहर। और अंध महाद्वीप, अंध महाद्वीप बोलते हैं हम अफ्रीका महाद्वीप को। और सूर्योदय का देश है जापान। जापान यहाँ पर सबसे पहले सूर्य सूर्योदय होता है। और चीन का शोक या सॉरो ऑफ चाइना, इस कौन सी नदी को बोलते हैं? ये है हांगहो नदी। तो हांगहो नदी को बोलते हैं हम चाइना का शोक या सॉरो ऑफ चाइना। दक्षिण का ब्रिटेन किसको बोलते हैं? न्यूजीलैंड को। दक्षिण का ब्रिटेन है न्यूजीलैंड देश। अगला प्रश्न है, भारतीय टाइगरों को बचाने के लिए, ठीक है, to save Indian tigers, project tiger को किस वर्ष लागू किया गया? ये किया गया था 1973 में। और इसके पहले भारत में एक वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भी लाया गया था, जो कि लाया गया था 1972 में। और टाइगर की संख्या में काफ़ी कमी हो रही थी, इसलिए उनका टाइगर का संरक्षण करने के लिए 1973 में टाइगर प्रोजेक्ट को लाया गया। भारत में टाइगर प्रोजेक्ट का जो जनक कहलाता है वो है कैलाश सांखल्या। कैलाश सांखल्या इनका नाम आप याद रख सकते हैं, ये जो है बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा बाघ दिवस मनाया जाता है या टाइगर डे 29 जुलाई को, 29 जुलाई अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। यदि मैं पूरे भारत की बात करूं तो भारत में लगभग पूरी दुनिया के 70% टाइगर पाए जाते हैं। एशिया महाद्वीप के बहुत सारे देशों में टाइगर पाए जाते हैं, जैसे Nepal, Bhutan, India, China, Bangladesh, Russia, ये सारे देश वो हैं जहाँ पर टाइगर्स की संख्या सबसे ज़्यादा है। लेकिन सबसे ज़्यादा है भारत में, लगभग 70% टाइगर्स जो हैं भारत में पाए जाते हैं। भारत में भी सबसे ज़्यादा टाइगर हैं Madhya Pradesh के अंदर। Madhya Pradesh में 526 टाइगर हैं। फिर है कर्नाटक में, कर्नाटक में है 524 और उत्तराखंड में है 442। ये डेटा आया है 2018 की जो बाघ आकलन रिपोर्ट हुई थी उसके आधार पर मैं ये बता रहा हूँ। Madhya Pradesh में सबसे ज़्यादा टाइगर, इसलिए Madhya Pradesh को बोलते हैं टाइगर स्टेट। और बाघों की संख्या को गिनने के लिए हम एक ऐप इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है एम स्ट्राइप्स। एम स्ट्राइप्स, ये भी आपको याद रखना है, ये भी कई बार पूछा गया है। एक इंस्ट्रूमेंट है जिसका नाम है एनीमोमीटर। तो इसमें से, इनमें से क्या मापा जाता है एनीमोमीटर से? एनीमोमीटर से मापा जाता है फोर्स ऑफ द विंड, ठीक है। एनीमोमीटर पवन वेग मापी यंत्र है। इस यंत्र से वायु का वेग अर्थात हवा की शक्ति या गति को मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, डेंगू एक बुखार है जो कि किससे फैलता है, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में। क्वेश्चन नंबर एक ठीक है, डेंगू जो है एक बुखार है, ये मानव में कैसे फैलता है? तो ये एक वायरस का रोग है और फीमेल एडीज़ मच्छर द्वारा फैलता है। और मलेरिया की बात करें तो मलेरिया फैलता है प्रोटोजोआ से, प्रोटोजोआ का रोग है। और प्रोटोजोआ, ये जो ये प्रोटोजोआ है प्लाज्मोडियम नाम का, ये लेके उड़ता है मादा एनाफिलीज मच्छर, मादा एनाफिलीज। तो मलेरिया जो है मादा एनाफिलीज मच्छर फैलाता है, डेंगू फैलाता है मादा एडीज़ मच्छर। कार्बन मोनोऑक्साइड एक विषैली गैस है जो कि हमारे शरीर के कौन से भाग को प्रभावित करती है? तो ये प्रभावित करती है हमारे ब्लड को, ठीक है, ब्लड में जो ऑक्सीजन प्रवाहित करने की क्षमता है उसको प्रभावित करती है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करती है? रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता, मतलब बहने की क्षमता को प्रभावित करती है। त्रिपिटक किससे संबंधित है? त्रिपिटक संबंधित है बुद्धिस्ट से, ठीक है, बुद्ध, बौद्ध धर्म से संबंधित त्रिपिटक। और बौद्ध साहित्य को हम त्रिपिटक कहते हैं। और त्रिपिटक जो है तीन है, ठीक है, तीनों के नाम आपको बता देता हूँ। पहला है सूत्र पिटक, सूत्र पिटक। सेकंड नंबर का है विनय पिटक, विनय पिटक पिटक। और तीसरा नंबर है अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक। तो ये तीनों हैं पिटक, सूत्र पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, और ये संबंधित है बौद्ध धर्म से। सूत्र पिटक में है, इसमें बौद्ध जो महात्मा बुद्ध हैं उनके उपदेश और धार्मिक विचारों का संग्रह है। विनय पिटक में बौद्ध धर्म के नियमों की व्याख्या की गई है। और जो तीसरा है अभिधम्म पिटक, इसमें बौद्ध मतों की दार्शनिक व्याख्या की गई है। और जो बौद्ध धर्म के ग्रंथों की रचना की गई है वो पाली भाषा में की गई है, पाली भाषा। और पूछा जाए कि जैन ग्रंथों की रचना किस में की गई है तो वो है प्राकृत भाषा। अगला प्रश्न है राजतरंगिणी जो कि कल्हण के द्वारा लिखी गई, ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है कश्मीर के इतिहास से। कश्मीर का इतिहास, कश्मीर का इतिहास लिखा गया था राजतरंगिणी में, ये लिखा था कल्हण ने। और कल्हण जो है हर्ष के शासनकाल में कवि थे। इनमें से कौन से व्यक्ति ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? ये थे बी आर अंबेडकर, ठीक है, भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। और सिर्फ सेकंड जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था उसमें भाग लिया था गांधी जी ने। इनमें से कौन से व्यक्ति ने अभिनव भारत का गठन किया था? तो इसका आंसर है विनायक दामोदर सावरकर। इन्होंने 1904 में अभिनव भारत की स्थापना की थी। और अभिनव भारत एक क्रांतिकारी संगठन था। संयुक्त राष्ट्र संघ में जो हिंदी में सबसे पहले भाषण किसने दिया था? ये दिया था अटल बिहारी वाजपेयी जी ने, अटल बिहारी वाजपेयी। और स्वामी विवेकानंद जी ने दिया था अठारह सौ तिरानवे में सर्वधर्म सम्मेलन जो कि शिकागो में हुआ था अठारह सौ तिरानवे में, उसमें उन्होंने भाषण दिया था। लाल बहादुर शास्त्री की बात करें तो ये थे हमारे देश के दूसरे प्रधानमंत्री जो कि उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक प्रधानमंत्री रहे।
क्वेश्चन नंबर एक सौ चौरानवे, अमीर खुसरो ये किस शासनकाल से संबंधित है? तो ये था अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? ये था मोहम्मद हसन, और उन्हें तूतिए हिंद के नाम से भी जाना जाता है। अमीर खुसरो जो है अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के अलावा बलबन के शासनकाल में भी थे। बलबन, अमीर अलाउद्दीन खिलजी और एक और मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, तो इन सारे राजाओं के शासनकाल में थे अमीर खुसरो। अमीर खुसरो की एक बात और याद रखना है, इन्होंने सितार और तबले का आविष्कार किया था। मोहनजोदड़ो जो कि सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है, ये प्राचीन शहर था सिंधु घाटी सभ्यता का, इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो वर्तमान में इसकी स्थिति कहाँ पर है? ये है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। और इसके अलावा और मोहनजोदड़ो की खोज की थी राखलदास बनर्जी ने 1922 में, 1922। और सबसे पहले जो खोजा गया था सिंधु घाटी सभ्यता का शहर वो है हड़प्पा, और हड़प्पा की खोज हुई थी 1921 में, ये की थी दयाराम साहनी ने। इसके बाद खोज हुई थी मोहनजोदड़ो की 1922 में, ये किया था राखलदास बनर्जी ने। और मोहनजोदड़ो है सिंधु नदी के तट पर और हड़प्पा है रावी नदी के तट पर। नागार्जुन सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? ये है आंध्र प्रदेश में, और आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर ये बना है, कृष्णा रिवर। इसके अलावा दो तीन बांध और याद रख सकते हैं, जैसे हीराकुंड बांध। हीराकुंड बांध है महानदी पर बना है और ये उड़ीसा में है, ठीक है। भाखड़ा नांगल बांध की बात करें तो वो बना है सतलुज नदी पर पंजाब में। हिमालय पर्वत श्रेणियाँ इनमें से कौन से राज्य में नहीं है? पहली बात, हिमालय पर्वत श्रेणियाँ कहाँ कहाँ पर हैं? ठीक है, जम्मू कश्मीर में है, फिर हिमाचल प्रदेश में है, उत्तराखंड में है, नीचे आएंगे पूर्व में जाएंगे तो सिक्किम में है। तो सिक्किम में जो सबसे ऊंची चोटी है वो है कंचनजंगा, तो वो भी हिमालय में है। उत्तराखंड में है, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में जो केटू है, तो ये सारे जगह जो है हिमालय में है। तो हिमालय जो है उत्तर प्रदेश में नहीं है, आपका आंसर बनेगा उत्तर प्रदेश, ठीक है। उत्तराखंड में रहेगा, सिक्किम में है, हिमाचल प्रदेश में है, उत्तर उत्तर प्रदेश में नहीं है। भारत में समर मानसून यानी ग्रीष्मकालीन मानसून की प्रवाह की दिशा, उसकी डायरेक्शन कौन सी होती है? तो ये होती है from south west to north east, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर। मान लो ये है हाँ दक्षिण भारत, तो यहाँ से जो है मानसून आते हैं अरब सागर से होते हुए, और फिर पहले जून के महीने में केरल में केरल में ये मानसून वर्षा करते हैं और फिर आगे बढ़ते हुए ये नॉर्थ ईस्ट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये सारे मानसून जो है गर्मियों में आते हैं और 80% वर्षा जो है भारत में इसी मानसून द्वारा होती है। भारत का सबसे पहला National Park या राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ये है कॉर्बेट National Park. इसका नाम पहले हेली National Park भी था, तो जब ये बना था इसका नाम था हेली National Park. ये बना था 1936 में, ठीक है। इसका नाम बाद में जिम कॉर्बेट के नाम पर कॉर्बेट National Park कर दिया गया। कान्हा National Park ये है Madhya Pradesh में। दुधवा National Park की बात करें ये है उत्तर प्रदेश में, और राजाजी National Park है उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, अलास्का इसमें से कौन से देश का हिस्सा है? तो ये है United States of America, America का हिस्सा है अलास्का।